दर्शे को सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को जिससे हम आज की दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सके जान सके आज दिनांग है नौ जन्वरी सन दोजार चौबिस विक्रम समध दोजार असी चल रहा है पोश्च मास है कृष्ण पक्ष है हमंत्रितु है त की वक्रोण आज के नक्षट्र की बात करें तो जेश्टां नक्षट्र रात्री नोव बच के 11 मिन्ट तक है आगे मूल नक्षट्र आ जाएगा योग वरद्धी है पुरे दिन और रात्री तक तो योग की द्रष्टा से अच्छा दिन हैALLY कोई भी काम करेंगे उसमें व्रद्धी होगी तो जो लंबे समय तक चलाना हो काम तो आज आप शुरू कर सकते हैं करन गर है दिन में 11 बच के 19 मिनट तक आगे वनिच करन रहेगा सूर्यदे का समय दर्शकों सुबह 7 बच के 17 मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम 5 बच के 50 चास मिनट का है आज का राहुकाल दोपैर बाद 3 बचे से लेकर 4 बच के 30 मिनट के बीच है इसे पूरी तरीके से टाल दीजेगा इसमें कोई शुबकारे नहीं करना चाहिए और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए अभी जित मुरत आज दोपैर 12 बच के 12 मिनट से 12 बच के 15 मिनट के बीच है दिन में दो बार दुष्ट मुरत भी रहेंगे इनको ध्यान से समझेगा और सुजबू से टाल दीजेगा यह सुबह 9 बच के 24 मिनट और सुबह 10 बच के 6 मिनट आज का दिशा शूल दर्शे को उत्तर दिशा में तो पहले कोशिश तो यही रहे कि इस्ट का या भगवान श्रीराम का ध्यान करें उनसे प्राथना करें और फिर यह यात्रा शुरू करें ऐसा करेंगे यात्रा बहुत सुन्दर रहेगी कारे सिद्ध होगा और दिशा शूल आपको नहीं लगेगा आज का शुब समय दर्शे को यानि कमपेरिटिवली आज क चंद राशी दर्शे को व्रशिक है रातरी नौ बच के ग्यारा मिनट तक आगे चंद्रमा अपनी नीच राशी छोड़कर धनु राशी में प्रवेश कर जाएंगे जिससे आज के दिन सभी बारे राश्यों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है सबसे पहले बात करते मेश राशी की तो मेश राशी वालों को आज वहन चलाने में विशेश सावधानी रखनी है और क्रोध करने से बचना है वहीं व्रश राशी वाले अपने जीवन साथ ही या प्रेमी से आज छोटी मोटी कहा सुनी होने से रहेंगे परेशान और मितुन राशी वाले जेलनी पड़ेगी और किसी जमीन वाहन की खरीद की कोशिश में हैं तो पुराने वाहन तो बिल्कुल ना ले कन्या राशी वालों को अपने भाई बहनों से मिलेगा समर्थन और आगे बढ़ने की प्रेड़ना तुला राशी वाले बोलने में रखें आज विशेश सावधान आज आपकी वज़े से कोई हर्ट हो सकता है प्रश्चिक राशीवाले आज अवसात ग्रस्त रहेंगे और मोटिवेशन की नितांत आवशक्ता मेहसूस होगी धनू राशीवाले आज किसी प्रकार के प्रलोभन में आकर अपना पैसा कहीं अटकाना दे मकर राशिवाले किसी अच्छे देवे स्थान या संत के दर्शन करने आप चाहें तो दर्शन को ये था आज का पंचांग जिसके समुचित ज्यान से आप अपने पूरे दिन को सूजबू से अच्छे से मैनेज कर पाएंगे सही समय का पूरा-पूरा सदुपयों कर गलत समय यानि जो टालने योग के समय हमने आपको बताया इसमें कोई बड़ा कदम उठाने सा बच जाएंगे आप करते हैं आज के दिन की ज्यान चर्चा जो आपकी हमारी अंते द्रश्टी को प्रग्या को जागरत करेगी फिर आगे समझेंगे उन विस्स रुपायों को जो आपकी समश्यां से आज के दौर में नितान तवश्यक्ता है जब लगवग लगवग सभी लोग लाभानी देख करी संबंद निभा रहें बना रहें इस पर शास्त्रवचन इस प्रकार है कि परो अपी हितवान बंदू अपी अहिते परे अहिते देहजे व्याधी हितम आरेन्यम औशधम अब अपने परिवार के सदश्य अपने स्वजन ही आपको नुकसान देना शुरू हो जाएं तो उसे महत्वे देना बंद कर दें ठीक उसी प्रकार से जैसे शरीर के किसी आंग में कोई बिमारी हो जाए तो वो हमें तकलीफ पहुंचाने लगती है जबकि जंगल में उगी होता जिसके लिए आपको अपमान या अनादर जहलते हुए भी निभाना अनिवारे हो तो आपने जीवन में सुक शान्ती को महत्वे दीजिए और टॉक्सिटी से दूर रहिए तो दर्शे को यह थी ज्यान चर्चा अब बात करते हैं उन विसस्ट रुपायों पर जो आप सब लोग हनुमान जी को लाल दोजा लाल अलंगोट और पान के साथ लड़ू अर्पित करें और उनके नाम से घर में बनावा कोई मिस्टान छोटे-छोटे बच्चों में बाटे सवा किलो मसूर की डाल भगवान शिवजी पर अर्पित करें साथी रातरी में लगवग सव दिनों से परिशान चले आ रहे हैं ग्रहबादा बनी हुई है शत्रुबादा है या फिर घर की वास्तु बहुत जादा खराब है किसी प्रकार का संकट जो आपके कारियों को आपके करियर को व्यापार पर खत्रा बना हुआ है उन सभी समश्याओं के लिए एक बहुती सट किस्त्र लाल दोजा खड़ाव लंगोट यग्योपवित पान घी सिंदूर दो लड्डू दो लॉंग एक जाइफल अर्पित कीजिए और हनवान जी से अपने संकटों के इनाश के लिए आर्थ भाव से प्रासना कीजिए फिर चार माला सिताराम की करके उसका जो फल है वह हनवान जी को समर्पित कर दीजिए फिर इस बहुत ही विशिष्ट मंत्र की 11 माला का जाब मंदिर में ही आप बैठके कीजिए प्रतेक माला के जब के बाद में आपको शास्टांग दंदवत होना है और फिर पुने अपना जब शुरू करना है जो मंत्र आपको जाब करना ह उस प्रकार ध्यान से समझेगा बहुत ही तिवर्ता से असर करने वाला ये मंत्र है मंत्र इस प्रकार है तौ मस्मिन कार्य निर्वा है प्रमाणम हरी सत्तम तश्य चिंत यतो यतनो दुख्षय करो भवेत पुरे मंद से करेंगे भगवान एक ही दिन में आपकी समश्याओं का समाधान शुरू कर देंगे ऐसे ही दर्शिकों जिन लोगों के मंगल की पीड़ा बहुत ज्यादा हो यानि जनम पत्री का मंगल परिशान कर रहे हो और बहुत ज्यादा मांगलिक दोशों या मंगल से सम्मंदित कोई किसी प्रकार के निर्वलता हो वो आज के इस विस्ष्ट मंगलवार से कुछ उपाय करें समश्याओं से निजात पा सकते हैं जैसे की आज आज आप सुबह गुड के तीन टुकडे लेकर निकलिए घड से एक टुकडा मंदिर मर पित कीजिए एक जमीन में कहीं दबा दीजिए और एक गौमाता को खिला दीजिए फिर शिवाले में मसूर की दाल गुड शिवलिंग पर पित करें और बंदरों को गुड चना खिलाइए साथी साथ प्रतीक मंगलवार इस विस्ष्ट मंत्र की चार माला का जाब मातर चार माला का जाब करते रहें तो मंगल आपको परिशान करना बंद कर देंगे अंतर फिर से समझते हैं और मंगल देवता की कृपा आपको निश्यत रूप से प्राप्त होगी तो दर्शे को ये थे आज के वो विसस्ट उपाए जो आपको समश्चाओं से बाहर ला रहे हैं और मनुकामनाई सिद्ध कर रहे हैं अब बात करते हैं आपके सवालों की आपके सवालों में आज हमारे पास जनम पत्रिका आई है हमारे दर्शक जितेंद्र जी की 22 जनवरी 1981 का जनम है सुबह पांच बच के सताउन मिनट जयापुर आगे का भविश्य कैसा है सफलता कब मिलेगी इनका प्रश्न है जितेंद्र जी दनू लगन करकराशी की जनम पत्रिका आपकी सूर्य ग्रेंट चंद्र ग्रेंट दोनों है जनम पत्रिका में पंचमेश और करमेश यह दोनों अस्त हैं ऐसे में कुछ भी सरलता से सहजिता से आपको प्राप्त नहीं होता है और यही स्तिती अभी आगे एक दो वर्श और चलती रहेगी अप्रेल सन्द दो जार पच्चिस के बाद से आपका अनुकूल समय शुरू हो जाएगा लेकिन आप सूर्य मंगल के जाप चंद्र ग्रें और है तो कब तक है इनका प्रशन है परलवी जी आपकी कुम्ब लगन की पत्रिका है कुम्ब ही राशी है भागेश और पंचमेश बारवे भाव मिस्तित है सब्तमेश सूरी बिस्तित है तो यह तै है कि आप विदेश जाएंगी और यह जो योग है आपका विवा के 2024 से बन रहा है आज की तीसरी पत्रिकाई है हमारी दर्शक सारिकाजी की 30 जुलाई सन 1998 का जनम है शाम 6 बच के 53 मिनिट जैपुर प्रशने विवा का योग कब है और वैवाइक जीवन कैसा रहेगा देखे सारिकाजी आपका मकड लगन है तुला राशी है सप्तमेश चंद् के जब करवाईए और शिवजी पर नित्य इत्र अर्पित करना शुरू कर दीजिए आपके विवा का योग सन 2026 के अंत से 27 27 के बीच में हो जाएगा तो यह थी आज की जोतिश बंत्रणा दर्शको आप भी अपने जन्व पत्रिकाई की डिटेल्स और प्रश्न दिये गए प्रश्न सही विदी सटीक समय रटूर शद्धा से करके अप पूरा-पूरा लाव उठाएगे और अपने जीवन में यह जो घ्यानचर्चा प्रशक में की जो सट्संग हमने किया इस अपने जीवन में पूतारेंगे धीरे अपने जीवन को आप शीव में बनाएंगे सत्य में बनाएंगे और आनंद में बनाएंगे महादेव से प्राइथना करता हूं कि जब भी आप हमारे बताईव उपाए करें तो आपके कश्टो का निवारन अवश्य हो और मनोकामना पूर्ती निश्चित रूप से हो कारिक्रम में बने रहने के लिए बहुत-बहुत साथ वा भग्यति आप सबका कल्यान करें जयादिशक्ति